आपकी स्क्रीन के ऊपर एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है? Whose dimension is m1 L2 T to the power minus one. चार ऑप्शन दी है, टॉर्क, Angular momentum, Power और वर्क। तो सबसे पहले बच्चों टॉर्क देखते हैं। टॉर्क क्या होता है? तो टॉर्क होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स का क्या होता है? तो फोर्स का होता है L one M one T to the power minus two. और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? L one M zero T zero. ठीक है, तो ये क्या आएगा बच्चों? ये आएगा L two M one T to the power minus two, right. ये टॉर्क आ गया। अब Angular momentum देखते हैं। Angular momentum क्या होता है? एम वी आर इसका फॉर्म होता है, mass into velocity into radius. Mass क्या होता है बच्चों? L zero M one T zero. Velocity क्या होती है? इसका यूनिट होता है मीटर पर सेकंड, यानी L one M zero T to the power minus one. ठीक है, उसके बाद रेडियस क्या होता है? L one M zero T zero. तो दो तीनों को इक्वेट कर देंगे तो क्या होगा? L to the power two M to the power one और T to the power minus one. तो Angular momentum तो आ रहा है L two M one T to the power minus one. अब हम बाकी के भी देख लेते हैं, Power भी देख लेते हैं। ठीक है, Power क्या होता है बच्चों? तो वर्क डन अपॉन टाइम होता है। वर्क डन क्या होता है? वर्क डन होता है force into displacement upon time. ठीक है, तो वर्क डन का क्या, यहाँ पर टॉर्क और वर्क डन, वर्क डन जो है उनका सेम ही आएगा। कितना आएगा? L two M one T to the power minus two. और टाइम है तो ये क्या आएगा? L zero M zero T to the power one. अगर इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा? L two M one T to the power minus one. यानी Power का भी नहीं आ रहा है, तो वर्क का तो ये आ गया L two M one T to the power minus two. Torque और वर्क का सेम रहेगा, Power का ये आ गया, तो Angular momentum ही हमारा सही ऑप्शन है। तो Angular momentum को टिक करो और आगे बढ़ो। तो बच्चों अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.